हलो फ्रेंड्स टोड़े वी अगॉन टॉक अबाउट टॉप फोर प्रोटेक्टिव नेचर डॉग ब्रीड्स तो नंबर वन पे आता है डोबमान डोबमान के बारे में मैंने अल्रेडी एक वीडियो बना चुका है अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा उस वीडियो का आप जाके चेक कर सकते हैं डोबमान इस अ सूपर एक्टिव नेचर डॉग ब्रीड और इसके लिए आपको एक लार्ड साइस का हाउस की जरुवत होगी अगर आप रखना चाहो तो और यह बहुत अच्छे प्रोटेक्टिव नेचर के गार्ड डॉग होते हैं यह अपने ओनर को बचाने के लिए कुछ किसी भी हद तक जा सकते हैं तो अब चलते हैं नंबर थ्री की तरफ नंबर थ्री पर आता है हमारे पास राजा पल्यम राजा पल्यम इस एंडियन डॉग ब्रीड इसके बारे में काफी कम लोग जानते होंगे यह साउथ साइड की डॉग ब्रीड है और इसके बारे में एक बहुत अच्छी स्टोरी है कि एक बार एक राजा पल्यम ने अपने ओनर को बचाने के चक्कर में एक ल लायन से फाइट कर गया था तो राजा पल्यम इस आट नमबर थ्री नमबर टू पे हैं हमारे पास रॉट्वाइलर तो एज वी आल नो रॉट्वाइलर इस वन अफ दी मोस्ट एग्रेसिव टॉट ब्रीड इन दी वर्ल्ड रॉट्वाइलर को अपने ओनर को बाइट करने के रिलेट में जाना जाता है तो रॉट्वाइलर बहुत प्रोट्रेक्टिव होते हैं और मतलब इन्हें बहुत एग्रेसिव माना जाता है मगर मैं ऐसा नहीं मानता क्योंकि मेरे रिलेटिव के पास भी रॉट्वाइलर है and मैंने ऐसा नहीं देखा है उनके पास because उनका Rottweiler बहुत ज़्यादा friendly है मैं बहुत ज़्यादा मगर ऐसा नहीं है कि वो हर किसी के साथ friendly है वो well trained है और वो strangers पे उतना ही friendly होता है जितना उसे need होता है और number one पे है हमारे पास the ultimate dog breed German Shepherd German Shepherd world का one of the most intelligent dog breed है और German Shepherd को बहुत अच्छी space की जरुवत होती है because ये भी काफी active dog breed है German Shepherd को one of the most intelligent dog breed माना जाता है और active dog breed माना जाता है German Shepherd इतने protective होता है कि अगर आपको कोई कुछ कर रहा है और इसने देख लिया तो शायद ही ये उसको उसकी हड़ियां तोड़े बिना छोड़ेगा तो अप German Shepherd रखने के लिए भी काफी इसे training और socialization की जरुवत होती है तो अगर आप एक German Shepherd रखना चाहते हैं तो इन बातों का धिहान रखिएगा तो हमारे लिस्ट में नंबर वन पे था German Shepherd और इस लिस्ट के यहीं एंड करता हूँ मैं होप करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो लाइक करना शेर करना सबस्क्राइब करना और डिस्रिप्शन में डोब मैन और जर्मन शेफर्ड की वीडियो का लिंक मिल जाएगा तो उसे चेक आउट जरूर करना थैंक्स वर वाच्छिंग